नमस्कार दोस्तों हेक्टेर जमीन को जरीब कडी से कैसे नापेंगे इसको देखे, कहने करते हैं कि हेक्टेर में लिखा रहे, अंकित रहे तो उसको कैसे केलकुलेट करके उस भूमी को हम नाप सकते हैं यह सवाल है, देख लेजिए दोस्तों एक जरीब बराबर 66 पूट और इसके बराबर 100 कड़ी होती है एक कड़ी बराबर 7.92 इंच इसे सब जानते हैं हमारे वीडियो पिछला वीडियो में बताया गया है एक कड़ी बराबर 7.92 इंच होता है और दोस्तों 0.001 हेक्टेर 1 हेक्टेर बराबर 250 स्क्वाइर कड़ी होता है इसको केलकुलेट करके जानेंगे दोस्तों एक देख लिए एक हेक्टेर का भूमी इतना बड़ा होता है ये पाथ सो कड़ी लिंक लिंक कड़ी कड़ी कहिए यहां यानिकी पाथ जरी अब इधार भी होता है पाथ सो लिंक पाथ जरी पाथ जरी पाथ सो कड़ी बराबर पाथ जरी अब हमको पाथ सो गुड़े पाथ सो कर देजिए इसके बराबर होता है ये दो लाक पचास हजार स्क्वाइर कड़ी पूरा विडियो देखे दोस्तों पचास हजार स्क्वाइर कड़ी होता है तब हमने पचास हजार स्क्वाइर कड़ी बताया और इसको हम एक हेक्टेर बराबर एक हजार धूर होता है या आर्ष कहिए यानि कि सभी तरफ से जानते हैं इसका कहने का यह होता है कि 0.001 हेक्टेर बराबर 250 कड़ी और इसको समझाने के लिए बता रहा हूँ यदि 0.999 हेक्टेर है ते 999 धूर है दोस्तों यदि इसमें एक धूर जोड़ देंगे तो एक हजार हो जाता है यानि कि एक हेक्टेर वन इधर लग जाता है इसलिए एक हेक्टेर बराबर एक हजार धूर हुआ अब हम निकाले हैं दो लाख पचास हजार स्क्वाइर कड़ी ये दो लाख पचास हजार स्क्वाइर कड़ी को आप एक हजार से भाग दे देंगे इससे मल्टिपल करेंगे ये कर गयती है दो लाख पचास कड़ी बचा दोस्तों 250 स्क्वाइर कड़ी यानि कि एक धूर वन धूर बराबर 250 स्क्वाइर कड़ी जो हमने उपर में लिखा है ये सही है दोस्तों अब इसका पलाठ कितना बड़ा होता है एक धूर का देख लिजी इतना बड़ा होता है ये 25 कड़ी लंबाई और 10 कड़ी चवड़ाई तो एक कड़ी कितना फूर फूर में दे जानना चाहते हैं तो एक कड़ी बराबर 0.66 फूर होता है आप चाहें तो इसको 25 गुड़े 0.66 करेंगे तो बराबर आजाता है ये 16.5 फित हुआ दोस्तों इसी तरह ही अभी 10 गुड़े ये 0.66 करेंगे केलकुलेट करके देख लिए ये 6.6 फित आता है दोस्तों इस तरह से इसको 0.6 कैसे आता है देख लिए एक जरीब एक जरीब बराबर ये 66 फूर तो एक जरीब में 100 करी होता है तो 66 बटे 100 कर दीजी बराबर 0.66 ये फित दोस्तों इतना फित होता है इस तरह से असानी से कड़ी को फूट में बदल सकते हैं अब हम जानते हैं आपके हाँ लिखा गया है आपके पलाट में मानके चलिए आपके पास पलाट है 0.123 हेक्टेर इतना हेक्टेर है आपके पास ये कितना स्क्वेर कड़ी इसको जानने के लिए 123 से करेंगे तो ये 3750 स्क्वायर करी आता है आप इसको बोलेंगे कितना फित लंबाई चवडाई ती ये बहुत ही शराव है देखलेंची दोसकों 130 गुड़े 250, यानि कि 250 कड़ी लंबाई, 250 कड़ी लंबाई, 250 लिंक कहिए और 120 कड़ी इसकी चवड़ाई, अब इसको फूट में बदलने के लिए पुना उसी प्रकरिया को 250 उसी परिकरगया को अपनाई है, 250 गुड़े 0.66 0.66 करेंगे, तो किल्कुलेट करके देख लेजिए, इसके बराबर आता है, 165 फीट, ये जी 250 कड़ी बराबर 165 फीट, और इसी तरह, 123 गुड़े 0.66 करेंगे, करके देख लेजिए, किल्कुलेट, ये एक आसी दिसमलोग, एक आठ फीट आता है दोस्तों, इस तरह से, असानी से बनता है, दोस्तों, इजी तरीका से जान सकते हैं, इस परकार से, हमारा दोस्तों का अठा बीधा के पर्थम चैनल है, इसलिए हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और विडियो को सेर कीजिए, धन्यवाद,